आगरा नगर निगम शहर को रैबीज फ्री सिटी बनाने के लिए तीन साल तक लगातार अभियान चलाएगा। गणतंत्र दिवस से इस अभियान की शुरुआत हुई। छह टीमें बनाई गई हैं, जिसमें लगभग तीस कर्मचारी हैं। इनमें से दस कर्मचारी नेपाल के हैं।
केंद्र सरकार की योजना के तहत शहरों को रैबीज फ्री बनाने का अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें एक आगरा भी है। 2030 तक डॉग ईटन रेबीज को खत्म करना है। शहर में लगभग नब्बे हजार स्ट्रीट डॉग्स हैं। हर दिन लगभग 250 डॉग्स को इंजेक्शन लगाए जाएंगे, जिससे तीन सालों में टारगेट पूरा हो जाएगा।
हाँ, आगरा में नगर निगम आगरा के द्वारा आगरा शहर को रेबीज़ फ्री बनाने के लिए इनिशिएटिव लिया गया है। इसमें लगभग छः टीमें काम कर रही हैं, तीस एम्प्लॉय हैं जो उसमें एक, एक संस्था है अरणी फाउंडेशन, उसके माध्यम से कार्य किया जा रहा है और एरिया वाइज अप्रोच ली जाएगी। इस पर रिंग वैक्सीनेशन किया जाएगा, तो शहर के बाहर वाले एरिया हैं उनसे फोकस करते हुए सेंटर की तरफ आएंगे और कहीं पे अगर डॉग का रेबीज़ डॉग का कोई केस आता है तो उस एरिया में भी जो डॉग्स हैं उनको वैक्सीनेशन किया जाएगा।
प्रतिदिन कितना टारगेट रहेगा?
लगभग 250 एनिमल्स के का टारगेट है, डॉग्स का टारगेट पर डे का है।
नगर निगम के इस अभियान में एक एनजीओ भी मदद कर रही है। इसी एनजीओ के माध्यम से नेपाल के कुछ लोग भी इस काम में मदद कर रहे हैं। यह सभी एनजीओ के साथ कॉन्ट्रैक्ट पर हैं। नगर निगम के मुख्य पशु कल्याण अधिकारी डॉक्टर अजय कुमार सिंह ने बताया कि ट्रायल हरिपर्वत पर किया गया था। अब शहर के बॉर्डर लाइन एरिया को कवर करेंगे। इसके बाद रिंग वैक्सीनेशन सिस्टम के तहत काम करते हुए शहर के अंदर तक आएंगे। अगर किसी क्षेत्र में किसी पागल कुत्ते की सूचना आती है तो पहले उसी क्षेत्र में अभियान चलाया जाएगा। एक साल में टारगेट पूरा करने के बाद दूसरे और तीसरे साल में भी इंजेक्शन की साइकिल दोहराई जाएगी। Sea News के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल Sea News के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।